बानसूर के नारायणपुर रोड पर राधा कृष्ण वाटिका के सामने देर रात दर्दनाक सड़क हादसे में एक बाइक सवार युवक की मौके पर ही मौत हो गई। युवक बाइक पर सवार होकर बानसूर से अपने घर जा रहा था। इसी दौरान सामने से आ रहे एक अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी। घटना नारायणपुर रोड पर राधाकृष्ण वाटिका के सामने रात्रि साढ़े आठ बजे की है, जहां हम महेश कुमार मेघवाल बाईस वर्षीय पुत्र बनवारी लाल निवासी गिरुड़ी बानसूर से बाइक पर सवार होकर अपने घर गिरुड़ी जा रहा था। इसी दौरान राधा कृष्ण वाटिका के सामने नारायणपुर की तरफ से आ रहे एक अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी और मौके से वाहन को लेकर फरार हो गया। वहीं टक्कर से बाइक पर सवार युवक ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। वहीं मौके पर आसपास के लोगों की भीड़ जमा हो गई। ग्रामीणों ने इसकी सूचना बानसूर पुलिस को दी। जानकारी के अनुसार मृतक युवक कारगिर का काम करता था और बानसूर से अपने घर जा रहा था। वहीं आठ महीने पहले पत्नी की मौत हो गई थी। मृतक युवक के दो बेटे हैं, जिनकी उम्र छह साल और बारह साल है। वहीं इस हादसे में दोनों बच्चों के सिर में माँ बाप का साया उठ गया।
टेलीफोन सूचना मिली Radha Krishna Vatika Bansur road Narayanpur road. Motorcycle सवार को अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी, जिसकी सूचना मौके पहुँचे। मौके पे <clears throat> मजरूब की मृत्यु हो गई थी, जिसको <clears throat> रोटी बैंक की एंबुलेंस की सहायता से शीघ्र ही बानसूर हॉस्पिटल पहुँचाया और डेड बॉडी को मोर्चरी रूम में रखवाया है। सुबह टाइम पे मेडिकल वगैरह करा के पोस्टमार्टम वारिसान को सुपुर्द की जाएगी।